चलिए बच्चों, आज अपन बात करेंगे एलिमिनेशन रिएक्शंस की। जैसा आप सबको पता है, चार तरह के रिएक्शंस देखने को मिलते हैं अपने को, substitution reaction, addition reaction, elimination reaction और Arrangement रिएक्शन। तो आज मैं आपको दो इन रिएक्शंस के बारे में बताऊंगी, एक एलिमिनेशन रिएक्शन या विलोपन रिएक्शन और एक Arrangement रिएक्शंस। तो एलिमिनेशन रिएक्शन क्या होता है? एलिमिनेट मतलब कोई चीज़ को निकाल देना, है ना। एलिमिनेट आप सब जानते हो, कोई चीज़ को रिमूव कर देना। तो एलिमिनेशन रिएक्शन का मतलब क्या हुआ? ये योगात्मक अभिक्रिया की ऑपोजिट है। योगात्मक अभिक्रिया में क्या होता है कि डबल बॉन्ड होता है, वो खुलता है, दो नए सिग्मा बंध बनते हैं, एक पाई बंध खत्म होता है और दो नए सिग्मा बंध बनते हैं। एलिमिनेशन रिएक्शन इसका एकदम ऑपोजिट है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो सिग्मा बंध है वो हट रहे हैं और पाई बंध का फॉर्मेशन हो रहा है। ये आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ए बी, इसमें एक्स और वाई समूह जुड़े हैं, ये दोनों सिग्मा बंध है। यहाँ से ये एक्स और वाई ग्रुप टूट रहे हैं तो ए डबल बॉन्ड बी का फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये देखिए कहाँ देखने को मिलते हैं। इसका पहला एग्जाम्पल है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन या वी हाइड्रोहेलोजनीकरण इसको कहते हैं। यहाँ आप देखिए C H three C H two O H है, इसका कॉपर कैटलिस्ट की प्रेजेंस में 300 डिग्रीज पर अगर इसको हीट करते हैं तो ये क्या बन गया, C H three C H O plus H two. यहाँ ये रिमूव हो गया। Similarly C H three C H two, ये ब्रोमीन इसमें है जुड़े हुए दो, ये जिंक की प्रेजेंस में अगर इसको हीट कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए C H two double bond C H two plus Z N B R two बन गया। सिमिलरली डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शंस अगर अपन कर रहे हैं तो यहाँ पे C H three C H two, यहाँ पे एच और बी आर है, ये अल्कोहलिक के ओ एच की उपस्थिति में अगर ये अभिक्रिया कराई जाती है तो यहाँ पर C H two double bond C H two बन रहा है और एच बी आर इसमें से निकल रहा है। चौथा जो इसका एग्जाम्पल है वो है डिहाइड्रेशन या निर्जलीकरण। यहाँ पे आप देखिए C H three C H two O H है, इसकी अभिक्रिया सांद्र H two S O four की प्रेजेंस में कराई जाती है 170 डिग्री सेल्सियस पर, तो ये C H two double bond C H two का फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये इसके कुछ एग्जाम्पल थे। अब ये देखते हैं कि अभिक्रिया होती कैसे है। तो ये जो अभिक्रिया है ये दो क्रियाविधि द्वारा होती है। एक होता है ई वन मैकेनिज्म और दूसरा होता है ई टू मैकेनिज्म। तो अब अपन इन डिटेल्स में पढ़ेंगे ई वन और ई टू मैकेनिज्म क्या होता है।
तो ई वन मैकेनिज्म है, ये यूनिमोलिकुलर एलिमिनेशन रिएक्शन है। ये दो पदों में होती है। जो प्रथम पद है उसमें कार्बोनियम आयन बनता है और द्वितीय में क्षार प्रोटॉन को खींचने के बाद उत्पाद बना देता है। यह एग्जाम्पल आप देखिए कि टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड के क्षार उत्प्रेरित विहाइड्रोहेलोजीकरण द्वारा आइसोब्यूटीन का बनना। यहाँ पे देखिए टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड है C C H three C H three C H three B R. अब ये स्लो रिएक्शन में क्या हो रहा है, इसमें से बी आर इलेक्ट्रॉन्स को पुल करेगा और अपने बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर एक कार्बोकेटायन बन गया, टर्शरी कार्बोकेटायन बन गया प्लस ब्रोमाइड रेडिकल। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है कि ये जो पॉजिटिव चार्ज आया आप देखिए, इस पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी पूरी करने के लिए ये इस पे इस तरफ शिफ्ट करेगा और यहाँ जो डेफिशिएंसी हो गई इसको पूरा करने के लिए जो ये ओ एच आयन है ये इसकी तरफ जाएगा इसको हेल्प करने के लिए। तो ये एक फास्ट रिएक्शन होती है और आप देखिए कि यहाँ क्या हुआ कि ये C H two double bond C C H three C H three इसका फॉर्मेशन हो गया। जो ये ओ एच है ये एच को अपनी तरफ खींच लेगा, ठीक है। ये जो सी एच टू ये जो है ये अपने को इधर शिफ्ट करेगा इस डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए, और ये एच है ये फ्री हो जाएगा, ये ओ एच के साथ में जुड़ जाएगा। तो ये इसके E one mechanism unimolecular mechanism है। जो सेकेंड टाइप ऑफ रिएक्शन जो या एलिमिनेशन अपने को देखने को मिलता है वो ई टू एलिमिनेशन रिएक्शन है और ये बाईमोलिकुलर है। ये जो अभिक्रिया है ये एक पद में होती है और ये देखिए आप प्राइमरी अल्काइल हैलाइड को जब किसी भी बेस के साथ अपन रिएक्शन कराते हैं तो वी हाइड्रोहेलोजनीकरण इसमें देखने को मिलता है। यहाँ आप देखिए C H three C H two B R है, ये C two H five O N A के साथ जब इसकी अभिक्रिया करा रहे हैं तो माइनस एच बी आर निकला, ये बन गया C H two double bond C H two. यहाँ पे क्या हो रहा है, इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म देखें तो यहाँ क्या हो रहा है, जो ये सी एच टू है ये बी आर है, ये बी आर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को पुल करेगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हो गई। ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी जब सी एच टू पे हो रही है तो उसको इन टर्न यहाँ पे जो डिफिशिएंसी है उसको मीट आउट करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन्स इधर शिफ्ट हो जाएंगे और ये एच फ्री हो जाएगा, ये बाहर निकल जाएगा। तो C H two double bond C H two बन गया और ये C two H five O H बन गया और ये ब्रोमाइड रेडिकल बाहर आ गया। तो ये यहाँ पर जो ई टू मैकेनिज्म है ये यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये तरीका था एलिमिनेशन रिएक्शन का, जो कि एडिशन का बिल्कुल ऑपोजिट है।
अब जो नेक्स्ट जो है वो है Arrangement रिएक्शन। Arrangement रिएक्शन क्या होती है कि इसमें एक परमाणु समूह या द्विबंध एक स्थान से उसी अणु के दूसरे स्थान पर उसका अभिगमन हो जाता है, वो मूव कर जाता है। जैसे अपन एग्जाम्पल देख रहे हैं, ये ए बी में एक्स और वाई ग्रुप जुड़ा है तो ये क्या हो जा रहा है कि एक्स की जगह वाई आ गया और वाई की जगह एक्स आ गया। या यहाँ पे ए बी और सी है, जहाँ यहाँ पर ए बी के बीच में सिंगल बॉन्ड है और बी सी के बीच में डबल बॉन्ड है, तो ये रीअरेंज करके ए बी के बीच में डबल बॉन्ड आ जाता है और बी सी के बीच में सिंगल बॉन्ड आ जाता है। तो ये रीअरेंजमेंट अभिक्रियाएं हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, देखिए आप। पहला एग्जाम्पल है नॉर्मल ब्यूटेन का। अगर उसको हीट कर रहे हैं in presence of A L C L three, तो यहाँ पे क्या हो जा रहा है कि ये जो सी एच थ्री ग्रुप है ये टर्शरी में चेंज हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा स्थायी है। वन क्लोरोप्रोपेन प्रोपेन को देख रहे हैं अपन, C H three C H two C H two C L, इसको अगर निर्जल A L C L three के साथ में हीट कर रहे हैं तो यहाँ पर भी देखिए इसमें टू क्लोरो प्रोपेन का फॉर्मेशन हो जा रहा है। फिर तीसरा इसमें रिएक्शन है एसिटाइल नाइट्रीन का, जब अपन देख रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो सी एच थ्री ग्रुप है ये मूव करके यहाँ एन के साथ जुड़ जाता है और ये मिथाइल आइसोसाइनेट का फॉर्मेशन हो जाता है। चौथा जो एग्जाम्पल है वो है फिनाइल हाइड्रोक्सिलमीन। यहाँ पे क्या हो रहा है, ये समूह मूव करके एन एच टू और यहाँ पर पैरा पोजीशन पर ओ एच समूह इसमें ये मूव कर जा रहा है। फिर अगला एग्जाम्पल है फिनाइल एसिटेट। यहाँ बेंजीन के साथ O C O C H three है, ये निर्जल A L C L three के साथ इसकी अभिक्रिया कर रहे हैं तो यहाँ पे C O C H three group ortho position पे और पैरा पोजीशन पे इसके साथ जुड़ रहा है। सिमिलरली यहाँ सी ओ एन ए है, इसको 140 डिग्री पे हीट कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जा रहा है, सी ओ एन ए और ओ एच इसके साथ जुड़ जा रहा है। यहाँ पे N H S O three H है, सल्फेमिक अम्ल, यहाँ पे ये सल्फेनिलिक एसिड बन जा रहा है। तो ये इसके कुछ एग्जाम्पल्स थे। कुछ जो पुनर्विन्यास ऐसे भी हैं जो ताप या प्रकाश के प्रभाव से होते हैं और इसमें कोई परमाणु मूव नहीं करता है। अम्ल या क्षार का भी पुनर्विन्यास पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये रिएक्शंस हैं पेरिसाइक्लिक रिएक्शन रिएक्शंस। और यहाँ पे देखिए ये कोप रीअरेंजमेंट है। यहाँ पर क्या हो रहा है, एक दो के बीच में डबल बॉन्ड है, पाँच छः के बीच में डबल बॉन्ड है। जब इसको एक सौ पैंसठ से एक सौ पचासी डिग्रीज पे अपन हीट कर रहे हैं तो यहाँ क्या हो जा रहा है, मूवमेंट ऑफ डबल बॉन्ड हो जा रहा है। जो एक दो के बीच में डबल बॉन्ड है वो मूव कर जा रहा है दो तीन के बीच में, और यहाँ ये इधर मूव कर जा रहा है और ये इधर मूव कर जा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये प्रोडक्ट बन गया। देखिए एक फिनाइल वन फाइव हेक्साडाइन बन गया। यहाँ से यहाँ पे ये वन टू वन और सिक्स के बीच में ओपनिंग थी, यहाँ पर वन और सिक्स के बीच में देखिए यहाँ पे जो थ्री और फोर के बीच में ओपनिंग हो गई, यहाँ ये जुड़ जाएगा। तो ये एक तरह का रीअरेंजमेंट है, पेरिसाइक्लिक रीअरेंजमेंट। पर इनका जो मैकेनिज़्म है ये अभी आपके लिए आपके लेवल से ऊपर का है, तो इसका मैकेनिज़्म आपके कोर्स में नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं बता रही। तो चार तरह के रिएक्शंस हैं, मैंने अलग-अलग वीडियोस में आपको, एक में मैंने सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस पढ़ाया है, एक में आपको मैंने एडिशन रिएक्शन पढ़ाया है, और एक वीडियो में मैंने आपको एलिमिनेशन रिएक्शन और रीअरेंजमेंट पढ़ाया है। तो आप किताब भी पढ़ते जाइए और साथ में वीडियोस देखिए, सब्सक्राइब करिए हम लोगों का चैनल कॉलेज का, और कहीं नहीं समझ आ रहा है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.